हेलो एवरीवन, मैं प्रिया आप सभी के साथ आज बहुत ही टेस्टी और मसालेदार छोले की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि आप झटपट कुकर में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए आज की रेसिपी देखना स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर देखिए मैंने काबुली चना लिया है, इसे मैंने चार घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। देखिए काफ़ी अच्छे से ये जस्ट डबल हो गया है और देखिए ये सॉफ्ट भी हो गया है। तो चलिए इसे हम प्रेशर कुकर में रखकर बॉयल कर लेंगे। अच्छे से इसे मैंने वॉश कर लिया है। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसे टू विस्क आने तक के अच्छे से कुक करेंगे। तो इसे निकाल कर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। ये देखिए मैं आपको दिखा दे रही हूँ, काफ़ी अच्छे से ये सॉफ्ट हो गया है। तो चलिए आगे यहाँ पर मसाले देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने ली हुई है प्याज तो मीडियम साइज की, एक बड़ा टमाटर और यहाँ पर मैंने लिया हुआ है लहसुन की दो गांठें और आठ से दस हरी मिर्च। यहाँ पर देखिए मैंने मिक्सर जार लिया हुआ है जिसमें ये मसाले जो हमने कट किए थे इन्हें ऐड कर देंगे और इनका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए इसे कवर कर कर ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए हमारा पेस्ट काफ़ी अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। एक यहाँ पर मैंने कुकर लिया है, कुकर को गर्म होने के लिए रख दिया है। मस्टर्ड ऑयल ऐड किया हुआ है यहाँ पर मैंने। मस्टर्ड ऑयल जैसे ही गर्म हो गया है, यहाँ पर मैंने वन टीस्पून जीरा और कुछ खड़े मसाले लिए हैं, इसे हम अच्छे से चटकने देंगे। और यहाँ पर हमने जो पेस्ट बनाया था उसे ऐड किया है। खड़े मसाले चटकने के बाद ही पेस्ट ऐड करिएगा और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाते रहिएगा। मसाले जब तेल छोड़ने लगे तो समझ जाइएगा मसाला आपका पूरी तरह से कुक हो गया है। तो देखिए इसे लगातार चलाइएगा जिससे कि ये तली में चिपके ना। तो ये देखिए मसाला हमारा काफ़ी अच्छे से कुक हो गया है। अब यहाँ पर कुछ हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर धनिया पाउडर टू टीस्पून, यहाँ पर मैं ऐड करूँगी गरम मसाला हाफ टी स्पून, यहाँ पर ऐड करूँगी हल्दी पाउडर वन टीस्पून, छोले मसाले टू टीस्पून और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे भी दो सेकंड के लिए अच्छे से हम रोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इस रेड चिली पाउडर को स्किप किया हुआ है। तो ये देखिए मसाले काफ़ी अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब यहाँ पर हम उबले हुए चने ऐड कर देंगे जो हमने छोले के लिए उबाले थे। तो यहाँ पर छोले में जो हमने पानी लगाया था उबालने के लिए, उसी पानी को मैंने ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट, साथ ही पानी की मात्रा आप कम या ज़्यादा अपने अनुसार रख सकते हैं। तो सॉल्ट ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसे टू विसल आने तक के अच्छे से कुक कर लेंगे। तो चलिए इसे हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं। यहाँ पर मैंने देखिए इसे सर्विंग बाउल में सर्व किया है हरे धनिए से गार्निश कर कर। तो ये देखिए कितना टेम्पटिंग हमारा सिर्फ 15 से 20 मिनट में छोले बनकर तैयार हो गए हैं। तो अगर आपको क्विक एंड इजी छोले की रेसिपी पसंद आई है और चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, फटाफट रेसिपी बनाकर ट्राई करें। अपने अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you for watching. Bye bye.